संजा टीवी देख रहे दशकानों हरमीत बंबरावलों प्यार परी सस्रीकाव साधे नाल ने आज डक्तर दता जोशी जी जो की सानू दसन गे हेल्थ डाइट बारे क्योंकि आज कल दे दिना दे विच्छ की हो रहा है बहुत सारी यां डाइट शुरू हुएं यह ने उन्हा डाइट शुदे कारण कईया नो बेनेफिट भी होया ने मगर कईया ने उस दा नुकसान भी होया है अज जैसी डाक्टर दता जोशी जी जी नो खास इसे मकसद ली बलाया है कि सानू पता चाल सके साथे दशकानों पता चाल सके कि एक नॉर्मल लाइफ दे वीच डाइट क कि होजी होनी चाहिए असी संजा टीवी दे उते दे दा स्वागत कर दें नमस्ते ते साथा जड़ा में आज दा टॉपिक जिस तरह आसी दासी देता अपने दर्शकानों ते थोड़ा जहां सानू हाँ डाइट बारे तुसी दसो की डाइट जी नॉर्मल लाइफ दे वीच जड़ी की अपना खाफ जड़ी आज चाल रही है उनना तो हटके अगर नॉर्मल रूटीन दे वीच जड़ा फी खाना खान दे तो नाइट उदे वीच केड़ी जानों आसी एजी ली ले सक दे तो किस री किना आसी अपनी हेल्थ नों कंट्रोल कर सकते ने अच्छा सवाल अपने पूछा हम तो मैं पहले बताना चाहत हूँ कि नॉर्मल हेल्थी डायेट बहुत इंपोर्टन्ट है उससे आइक तो आपकी डायबेटीस की रिस्क कम हो सकती है हाइपर टेंशन स्ट्रोक कैंसर की बीमारी कम हो सकती है और आपका लाइफ लंबा और मीनिंग्फुल क कम हैं, ने अपनों में कावकि देतार में चाहता है तो सबी दर्शक को आपका है और कि भी भी बूडे लोग यह झो है तो फॉर्सक है लेस्ट शोगर लेसस्समार गयाना कि र है बेदेशन रही नो में बताओंगा एक चीज तो फर्स सबसे जो ज़रूरी बात है वो है लेस शुगर ठीक है तो खास करके हमारे इंडियन डायेट में हम शुगर काफी एड़ेट शुगर लेते हैं चाहे से हम शुरू करते हैं तो चाहे में दो चिनी शुगर डालते ही डालते हैं हलाकि मैं डॉक्टरी इंडिया से पढ़ा हूं और यहां ऐस्टेलिया में भी काम कर रहा हूं तो इंडिया में मैं जब था तब भी मुझे पता नहीं था कि इतनी शुगर नहीं लेनी चाहिए हमें तो हम सिर्फ लेस शुगर उनको बोलते हैं जिनने डायबेटीस है लेकिन उनको अइड On में उनको बी डायबेटीverse नहीं लेननी चाहिए अगर हम लेंगे इंडिया बार Buray करेंगों तो काफी डायबेटीस परसंटेज काफी कम हो सकता है ऐसरफ एकस्ट्रा शुगर कम करने-स है जी अधकर तुस्हीं कि मोले कि आज शूगर करूना एष ये शूग जाट कीता जाए ते ओधिन नाल काफी फर्क पहें जाना है तो दिन में चाहर पाच बार लेते हो और अगर दो दो चमच आप लोगे तो दिन में आट चमच शेगर तो जानी है तो यह आप इमीड़ी कट कर सकते हो जो स्वीट चीज़े आप खाते हो अपकेजिनली खा रहे ह तो ठीक है उसमें इतना कम करने की जुरुरत नहीं है और आप खाना भी बनाते टाइम एक्स्टा शुगर डाल के मत बनाओ जो नॉर्मल विदाउट शुगर करके बना सकते हो खाना तो नॉर्मल डेली डायेट में कम कर दो यह तो दूसरी चीज है जो लेस सॉल्ट तो हम अगर राइस प्लेट भी अगर होटेल में जाते तो नमक रहता ही है तो हमको एड़ेट सॉल्ट नहीं लेना चाहिए जो उपर से नमक डालना नहीं चाहिए और आचार भी हमारा जो बनता है वो काफी सॉल्टी रहता है ताकि वो प्रिजर्व हो सके तो वो भी हेल्दी नह तो उससे blood pressure बढ़ जाता है तो added salt मतलो normal थोड़ा सा नमक डालो खाने में उतना ही कापी है ठीक है यह दो चीजे मैंने आपको बताई लेस्ट शूगर लेस्सॉगर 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 फैट तो जो हम एक्स्टा फैट खाते है वैसे जो नॉन वेज लोग खाते है जो होगे तो उससे direct fat जाता है cholesterol भी जाता है उसके बारे में भी हम थोड़े बात करेंगे जो चौथा चीज है जो लेस्स प्रोसेस्ट फूड जो है जो प्रोसेस्स जितना है उतना खराब है बॉड़ी के लिए जो हम केक पेस्ट्रीज बिस्किट्स वगरे काते है पीजा पास है और फिफ्थ इंपोर्टन है कि कॉंटिटी आप कितना लेते हो तो टोटल अमांट आफ फूड जो है वह भी इंपोर्टन होता है और फूड में बैलेंस डायेट मतलब डिफरेंट चीजे होनी चाहिए एक ही चीज से आप खान रहे तो यह सही नहीं है तो डिफरेंट च जान रख सकते हैं तो आपके डायेट में आप बदलाव ला सकते हैं जिस तरह कि हम तुसी है दसे हैं इन्हें चार चीजियां बरें ती इना दी कोई एश ग्रूप भी है नहीं यह कॉमन मिस बिलीफ है कि यह सिर्फ ओल्ड एज में चालू करना है या आपको डायबेटीस ह यह डायट है तो जितना आप जल्दी उनको इंट्रड्यूस करोगे तो तब अच्छा है मतलब दढ़ाएं गया कि किचन तो ही चीज़ा शुरू हो जाहिए ताहां जो सारी फैमिली नो यह आदत पैज है भी लेश शॉल्ड लेश शूगर इना सानी जिए सब फैमिली चें अच्छे है वह यह अच्छे है वह एक्चली ओर वेट होते हैं और तभी से वो प्रॉब्लेम चालू हो जाता है और हमको जब लगता है जो बच्छे बहुत स्कीनी है पतले है वह अच्छली नॉर्मल बेट होते हैं तो यह हमारा कंसेप्शन भी हमको चेंज करना चाहिए तो बच्छों और टीनेजर्स में भी टाइप टू डाइबिटीस के बीमारियां कुर रही है चालू मतलब पहले से थी लेकिन अभी ज्यादा दिखने को आ रही है क्योंकि यह लाइप स्टाइल चेंजेस और डाइटरी चेंजेस होने की वज़े से यह तो से बहुत है इंफर करता है और वह बोड़ी को काफी इंपोर्टन है काफी चीजों के लिए यूसफुल हो जाता है बोड़ी फंक्शनिंग के लिए काफी हर्मोन्स में टेस्टेस्टरॉन इस्टोजन उसमें भी कोलेस्टरॉल होता है सेल मेंब्रेन में भी होता है मेटबोलिक प्रोसेस में लगता है विटामिन डी के इसमें लगता है पैट अब्सॉप्शन के लिए लगता है तो उसको काफी यूजेस है तो इसमें ऐसा ह कि body almost 75 80 percent Cholesterol अंदर से बनाती है और हमारे डायेट से 20 25 प्रसेंट कोलेस्टॉल आता है ठीक है तो जो Cholesterol में भी दो चीजे रहती हैं एक जो Cholesterol बॉडी में मुझ करता है तो उसमें एक अच्छा Cholesterol रहता है और एक ख्राब Cholesterol रहता है तो जो low density like protein बोलते हैं तो वो खराब cholesterol होता है वो arteries में block करके heart attack और stroke जैसे बीमारी कर सकता है और जो high density cholesterol लेता है वो low density cholesterol को bad cholesterol को कम करने की कोशिश करता है और वो body के लिए अच्छा रहता है तो जो हमको अच्छा cholesterol है उसको ज्यादा बढ़ाना है और जो बुरा cholesterol है उसको कम करना है तो जो हमने पहले भी देखा जो dietary changes हमने बोले थे वो उससे चालू करना चाहिए कि कोलेस्टॉल अखेला issue नहीं है टोटल dietary issue है तो less sugar, less salt, less processed food, less saturated fat यह सब चीजे भी हमको ध्यान रखनी चाहिए और specific cholesterol के बारे में अगर हम कहें तो जो अच्छा cholesterol है उसे बढ़ाना चाहिए ताकि हम जैसे plant sources में अच्छा cholesterol रहता है, nuts में रहता है, walnuts में वगरे रहता है, margarine में रहता है तो उसको हमें ज्यादा खाना चाहिए और जो बुरा cholesterol डारेक्ली आता है, जैसे red meat रहता है और dairy products भी ज्यादा आप खाऊगे, full cream milk तो उससे भी ज्यादा आ सकता है और जैसे हमारा way of cooking भी जो रहता है उसके उपर भी depend करता है कि कितना cholesterol अगर हम ज्यादा oil डालके बनाऊ गई जैसे हम करीज हम काफी लेते हैं, तो उसमें करीज में क्या होता है कि पूरा meat होता है वो अंदर ही रहता है और oil भी ज्यादा आ जाता है उसमें अगर आप barbecue करके उसको अगर burn करें तो थोड़ा fat कम हो जाता है उसमें तो अगर हम ज्यादा curry करके बनाऊगे तो ज्यादा fat quantity ज्यादा आ जाएगी तो यह हमें कम करना चाहिए और इसके साथ ही हमें बाकी चीजों को भी ध्यान दखना चाहिए जैसे अलकोहल कम करना चाहिए smoking quit करना चाहिए और healthy lifestyle रखनी चाहिए exercise important है अगर यह सब totally करोगे तो total cholesterol कम हो जाएगा और life की quality और quantity दोनों बढ़ सकती है क्लाफ्टरोल दे पेछे salt, sugar है गया मगर साड़ा लोगां आम मीथ जड़ा है गया वो मनना है कि क्लाफ्टरोल जड़ा है गया उज्यादा तर डेरी प्रोड़क्ट करके अंदा जिस तरह की बटर हो गया ओल हो गया तो एक इस तरह के ना रिलेटिट है आप उस्चाह नही क्लाफ्ट लोगे तो हाई ब्लड प्रेशर आ जाएगा तो और डियाबिटीज आ जाएगा ज्यादा शुगर लोगे तो तो यह रिस्क फेक्टर एकदम क्युमिलेटिव बहुत बढ़ जाते हैं और उनको हार्ट डिसीज स्ट्रोक और सब रिस्काफी मल्टिप्लाइट ब दूद लेने में कोई ऐसे दिक्कत नहीं है लेकिन उसमें शुगर कभी दूद में नहीं डालनी चाहिए सिर्फ दूद ले सकते वो डिपेंड करता है आप दिन में कितना आपका इंटेक हुआ है अगर आपको ऐसे आदत है तो इतना खराब बात नहीं है दूद लेने में लेकिन उसमें एक्स्टा शुगर मट डालों ये हमने डायट के बारे में जनरल एडवाइस बताया है अगर किसी को स्पेसिफिक बीमारी है तो उसको अपने डायटीशन और डॉक्टर से बात करके एडवाइस लेनी चाहिए जनरल एडवाइस है डाक्टर साथ तो ही बहुत नोलज देती है साथे दर्शकानों खास करके क्योंकि आजकल डायट दे कारणी कई प्रॉब्लम आंदी हैं कई बिमारीयां जनम लेंदी हैं डायट दे करकी ते इस अड़ा आज दा सी के खाफ टॉपिक डायट दा कईया दे सानों इस तरीके नल को चना देने की है डायट जेडियां नमीया नमीया चली है इक किनिया का ठीक है ते किनिया की ठीक नहीं है सो डॉक्टर साब ने तानों बड़े वदिया सराल तरीके लिए समझा देता सो तुसी देख देरो संजा टीवी ते ता डिली अगली बारी कुछ और नवा लेके आओंगे इस देना ली सारे जानों प्यार पर ये साथ फ्रीका